नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं the Nagari news, आपके साथ मैं हूं सिद्धिका मनोहर सोनी। आज बात करेंगे आंखों के संक्रमण के बारे में। मानसून के दौर में कंजक्टिवाइटिस ने दस्तक दी है, जिसे आम भाषा में eye flu कहते हैं। राजधानी जयपुर सहित प्रदेश भर में eye flu तेजी से फैल रहा है। आपको बता दें, जयपुर के अकेले सवाई मानसिंह अस्पताल में हर दिन तकरीबन 100 से 150 संक्रमित मरीज सामने आ रहे हैं, जिनमें बड़ी संख्या बच्चों की है। औसतन हर दिन 10 से 12 साल के बच्चों में लक्षण देखने को मिल रहे हैं। इसके फैलने के मुख्य कारण मौसम में नमी, गर्मी, जगह-जगह जलभराव और गंदगी की समस्या है, जिससे ये वायरस पनपता है। बता दें कि हर 2 से 3 साल में इसे संक्रमण का एपिडेमिक आता है। बीते वर्षों में covid19 का लॉकडाउन रहा, इस वजह से इतना सीवियर देखने को नहीं मिला, लेकिन इस बार बहुत सीवियर फॉर्म में आया है। एसएमएस अस्पताल के नेत्र रोग विभाग में हर दिन तकरीबन 400 से 500 मरीज की ओपीडी रहती है, लेकिन विशेषज्ञों ने स्पष्ट कर दिया है कि यह संक्रमण हवा से या देखने से नहीं फैलता है। आइए अब आपको बताते हैं ये बीमारी क्या है, क्या है इसके लक्षण और क्या है इसके उपचार। सबसे पहले इसके लक्षण के बारे में बात कर लेते हैं। लक्षणों की अगर बात करें तो कई तरह के लक्षण हैं, जैसे कि आंखें लाल हो जाना, आंख की बाहरी सतह में सूजन आना, आंखों से पानी आना, आंखों का चिपकना, रोशनी के प्रति संवेदनशीलता, सफेद चिपचिपा पदार्थ निकलना, सामान्य से अधिक आंसू आना, ये थे इसके कुछ लक्षण। अब आइए आपको बताते हैं इसके कुछ उपचार के बारे में। उपचार की हम बात करें तो उपचार है जैसे कि हाथों की साफ सफाई का ध्यान रखें और हाथों को बार-बार धोते रहे, टॉवल को किसी के साथ भी शेयर ना करें, टॉवल को बार-बार धोते रहे और साफ कपड़े ही पहने, तकिए के कवर को बार-बार बदलते रहे, डॉक्टर की बताई दवाएं नियमित तौर पर ले, आंखों में इन्फेक्शन होने पर चश्मा लगाए, लेंस का भूलकर भी प्रयोग ना करें, इन्फेक्शन होने के बाद घर के बाहर ना निकले, घर पर ही रहे। साथ ही आपको बताते हैं और हम सुनाते हैं एसएमएस हॉस्पिटल के नेत्र विभाग से डॉक्टर पंकज शर्मा ने क्या कुछ कहा।
ह्यूमिड, जो कि किसी भी वायरस को प्रोपेगेट करने के लिए अनुकूल परिस्थिति बनाता है। ऐसे में क्या होता है कि एडिनो वायरस है, एक और जैसे वायरस हैं, ये बहुत तेज़ी से फैलते हैं और ये कंजक्टाइवा जो कि आँख की एक झिल्ली होती है उसका संक्रमण करते हैं, जिसके फलस्वरूप आँख के अंदर सूजन आना, रड़कन होना, पानी गिरना, डिस्चार्ज आना, ये सब होता है। वैसे तो सेल्फ लिमिटिंग है, लेकिन मरीज़ को जो सफरिंग है वो ज़्यादा है, क्योंकि 60% में बायलेटरल होता है।
अभी कितने लोग जो है प्रतिदिन यहाँ आपके ओपीडी में आ रहे हैं इस बीमारी?
अगर अपन एक अनुमान के तौर पे देखें तो हर तीसरा या चौथा केस आपको मिल जाएगा। 25% ऑफ ओपीडी अपन देख रहे हैं वो एडिनोवायरल कंजक्टिवाइटिस के देख रहे हैं।
कैसे बचाव होगा सर इसका?
इसका बचाव ही एकमात्र इलाज है।
हम्म।
जैसे कि अपन ये क्या है कि एक छूत की बीमारी है, ये प्रोपेगेट करेगी छूने से।
हम्म।
जो भी सरफेस आपने हाथ लगाया इन्फेक्टेड है तो वो आपके हाथ को इन्फेक्ट करेगी।
हम्म। जी।
तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आप बार बार अपने चेहरे को नहीं हाथ लगाएं। जो रोगी अगर घर में कोई है संक्रमण का, तो उससे थोड़ा सा अपन आइसोलेशन रखें, उससे इस्तेमाल की हुई चीज़ों को इस्तेमाल नहीं करें, जैसे तौलिया है, रुमाल है और सारी चीज़ें हैं, तो उन सबको अपन फोमाइट्स को अपन अलग रखें ताकि अपन उस संक्रमण से बच सकें।
बहुत ज़्यादा नुकसानदेह, घातक तो बहुत ज़्यादा नहीं है।
तो आपने सुना, उन्होंने साफ तौर पर स्पष्ट किया कि इसे लेकर सिर्फ एक यही गाइडलाइन है कि किसी तरह से इसका बचाव रखें, इसे फैलने से रोके, बार-बार आंखों को हाथ ना लगाए और गलत इलाज ना ले। और यदि सारे प्रिकॉशंस लिए जाते हैं तो eye flu का नेत्र ज्योति पर कभी कोई असर नहीं पड़ता है। धन्यवाद।